फेमन सोरेन को जटका देंगे चमपई सोरेन चमपई सोरेन थाम सकते हैं बीजेपी का दामन क्या बोले कि बढ़ गई हैं अटकले इस साल के अंतक कई राजों में विधानसभा चुनाओ होने हैं जिसमें जारखंड भी शामिल है अगले छे महीनों में ही महाराष्ट्र, हरियाना और जारखंड विधानसभाओं के कारिकाल समाप्त हो रहे हैं महाराष्ट और हरियाना विधानसभा का कारिकाल नौंबर में तो जारखंड का जनवरी में समाप्त हो रहा है नज़िक आते चुनावी समय के सास साथ सियासी हलचल भी तेजी पकडने लगी है और दल बदल की अठकलें भी तेज होने लगी है इसी कड़ी में इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि CM हेमन सोरेन के चाचा चमपई सोरेन जेमन चोड़ कर BJP का दामन थाम सकते हैं साथी वा कई विधायकों को भी BJP का दामन पक्रवा सकते हैं दरसल सुकुरवार को पूर्ष मुख्यमंत्री चमपई सोरेन यूसील माइन्स में एक मजदूर की मौत के मामले में CMD से मिलने पहुचे थे लगभग एक घंटे तक CMD और अनधिकारियों से मजदूर के परिजन को नौकरी और मुआवजा देने पर बात चीत हुई वहां से निकलने के बाद चमपई सोरेन जादू गोडा इस्थित जामूमो कारयाले पहुचते हैं जहां पर उन्हें पत्रकारों से बात चीत की इस दोरान पत्रकारों ने चमपई से BJP में जाने को लेकर सवाल किया पहले तो चमपई सोरेन बीजेपी में जाने के कयासों के सवाल को टाल गए हाला कि बाद में उन्होंने कहा कि अभी भी राजनितिक जीवन बहुत लंबा है क्या होगा कुछ भी कहना मुश्किल है उनके साथ है लोविन हेंबरम के दिल्ली होने के सवाल पर चमपई सोरेन ने बयान दिया कि देखे मैं तो आपके सामने हूँ लोविन पर कुछ भी बोलने से हाला कि उन्होंने इनकार कर दिया चमपई के बीजेपी में शामिल होने के सवाल को इस पश्ट रूप से खारिज नहीं करने को भी कई माइने निकाले जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि वह बीजेपी का दामन थाम सकते हैं इन बातों को चमपई के एक और कदम ने और सीरियस कर दिया है जो की है सोतंतरता दिवस के आउसर पर सराई केला में जब उन्होंने भाषण दिया था तो भाषण में मुख्यमंत्री हेमन सोरिन का नाम का जिक्र ही नहीं था जिसको लेकर भी चर्चा का बाजार गर्म है साथी स्थानी लोगों के साथ ही जामूमों नेताओं ने भी कहा है कि चमपई सोरिन के भाषण में मुख्यमंत्री हेमन सोरिन का नाम नहीं लेना एक सामाने बात नहीं हो सकती है चमपई सोरिन को लेकर अटकलों की वज़े भी हैं हाली में चमपई सोरेन को हेमन सोरेन के जेल से जमानत के बाद वापस आने के बाद मुख्यमंतरी पद से हाथ धोना पड़ा है CM की कुरसी अपने हाथ में लेने के बाद हेमन सोरेन ने चमपई को कैबनेट में जगए दी है लेकिन कहा जा रहा है कि वह इस चीज से खोश नहीं है वहीं CM पत से हटाये जाने के बाद कई मौकों पर BJP के सेनियर नेताओं ने चमपई सोरेन की तारे भी की है विधान सभा के मानसून सत्र में भी BJP नेताओं ने सदन के भी तरुन की प्रशनशा की थी BJP के चुनाओं सह प्रभारी हिमंत विश्व सर्माज समेत प्रदिय सद्धक्ष बाबूलाल मरांडी ने उनके साथ सहानु भूदि प्रकट करते हुए जामूमों निर्दुत पर कई बार निशाना साथते हुए सवाल किया है बता दे कि अगर ऐसा होता है तो यह नई बात नहीं होगी लोक्स भाचुनाओं से ठीक पहले सीता सोरेन ने भी BJP में शामिल होकर जामूमों को बड़ा छटका दिया था बीजेपी ने उन्हें दुमका से घोशित प्रत्यासी सुनील सोरेन को हटा कर चुनावी मैदान में उतारा था हाला कि उन्हें जीत नहीं मिल पाई थी बैराल देखना होगा चमपई सोरेन का आगला कदम क्या कुछ रहता है फिलाल इस वीडियो में इतना ही खबर से जुड़े अन्य अपडेट्स के लिए बने रहें फ़न इंडिया हिंदी के साथ